झारखंड सरकार की महत्वाकांक्षी मुख्यमंत्री maiyan samman yojana इन दिनों काफ़ी चर्चा में है। इस योजना का लाभ लेने के लिए गांव से लेकर शहर के शिविरों में महिलाओं का हुजूम उमड़ पड़ा है। योजना के आवेदन की अंतिम तारीख को बढ़ा दिया गया है। पहले रजिस्ट्रेशन करने की अंतिम तिथि 10 अगस्त थी, जिसे बढ़ाकर हेमंत सरकार ने 15 अगस्त कर दिया है। इसके साथ ही सीएम हेमंत ने कहा है कि निर्धारित तिथि के बाद भी मुख्यमंत्री maiyan samman yojana का लाभ लेने के लिए पंजीकरण जारी रहेगा। लाभुक प्रज्ञा केंद्र से अपना पंजीयन करा सकेंगे। चूंकि यह योजना नई है तो आपके मन में तरह तरह के सवाल उठ रहे होंगे। ऐसे में हम इस योजना के बारे में विस्तार से बात करेंगे ताकि आपके मन में उठ रहे सारे सवालों के जवाब आपको मिल सके। सबसे पहले बताते हैं कि इस योजना के तहत आपको क्या मिलेगा। तो बताते चले कि मुख्यमंत्री maiyan samman yojana के अंतर्गत राज्य सरकार आप 21 से 50 वर्ष की महिलाओं को हर महीने एक हज़ार रुपये देने वाली है, यानी कि आपको एक साल में बारह हज़ार रुपये सरकार की तरफ से दिए जाएंगे। अब सवाल है कि इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा। तो बता दें कि जो भी महिलाएं आवेदन करना चाहती हैं वह सरकार के द्वारा दिए गए आधिकारिक वेबसाइट पर जा सकती हैं, जो आपको इस वक्त स्क्रीन पर दिख भी रहा होगा। वेबसाइट में आपको योजना का फॉर्म लिंक प्राप्त होगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने योजना का आवेदन पत्र खुलकर आ जाएगा, जिसे डाउनलोड करके प्रिंट करना है। अगर आप इसे ऑनलाइन प्रिंट नहीं करना चाहती हैं तो अपने नज़दीकी आंगनबाड़ी केंद्र में विजिट करके योजना का फॉर्म प्राप्त कर सकती हैं। इसके बाद आवश्यक दस्तावेज को एक जगह कलेक्ट करके इसकी फोटोकॉपी को फॉर्म के साथ अटैच करना है। सभी दस्तावेज सहित फॉर्म को अपने नज़दीकी शिविर में जाकर जमा करना है। शिविर में अधिकारी द्वारा आपके द्वारा दी गई सभी जानकारी की समीक्षा कर योजना के तहत आपका ऑनलाइन पंजीकरण किया जाएगा। इसके बाद आपको आवेदन की रसीद प्राप्त होगी। अपनी बातों में मैंने बार बार दस्तावेज का जिक्र किया तो आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि कौन-कौन से दस्तावेज हैं जिसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो बता दें कि इसके लिए आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, राशन कार्ड होना चाहिए, bank passbook, passport size photo, voter ID card और आधार से लिंक मोबाइल नंबर। अब इस योजना में शामिल होने के लिए शर्तों की बात कर लेते हैं। सबसे पहली शर्त तो यह होगी कि मुख्यमंत्री maiyan samman yojana का लाभ राज्य की मूल निवासी महिलाओं को दिया जाएगा। इसके लिए महिलाओं को मूल निवासी होने का प्रमाण पत्र देना होगा। ऐसी महिलाएं जिनकी उम्र 21 से 50 वर्ष के बीच है, वे महिलाएं इस योजना का लाभ प्राप्त करने की पात्र होंगी। इच्छुक महिलाओं को 15 अगस्त तक के लगने वाले शिविरों में जाकर योजना का आवेदन फॉर्म भरकर जमा करना होगा, क्योंकि इसके बाद आवेदनों का अनुमोदन कार्य शुरू होगा। राज्य की जिन महिलाओं के पास हरा कार्ड, पीला कार्ड, गुलाबी या नारंगी राशन कार्ड है, वह महिलाएं इस योजना के तहत आवेदन करने की पात्र होंगी। यदि महिला के परिवार में कोई सदस्य सरकारी पद पर कार्यरत है या आयकर दाता है तो वह महिला इस योजना का लाभ नहीं ले सकती है। अब इस योजना के उद्देश्य की बात करें तो झारखंड सरकार की यह नई योजना महिलाओं के उत्थान की उम्मीद करती है। इस योजना के तहत मिलने वाली राशि सीधे महिलाओं के बैंक खाते में ट्रांसफर कर दी जाएगी। योजना के तहत राज्य सरकार करीब 40 से 45 लाख महिलाओं को इसका लाभ देगी। गरीबी रेखा से नीचे आने वाली महिलाओं को लाभान्वित करेगी। जो महिलाएं योजना का लाभ उठाने के पात्र हैं उन्हें अब हर महीने अपनी बुनियादी जरूरतों को पूरा करने के लिए आर्थिक सहायता प्राप्त होगी, जिससे वह वित्तीय चुनौती से उन्हें राहत मिलेगी। उम्मीद है कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।
बायोम मेडिकल प्रिपरेशन का एकमात्र संस्थान जहां है complete digital classrooms, individual doubt counters, video lectures, student tracking system, library facility, 100% result oriented rankers batch, study package and class notes in PDF.
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.